मैं यानी रत्ना अपने सभी व्यूअर्स, सभी सब्सक्राइबर्स का स्वागत करती हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए RAJBHOG की रेसिपी। बहुत ही स्पॉन्जी, बहुत ही सॉफ्ट RAJBHOG है ये। आपके सामने ये इसे मैं तोड़ कर दिखा रही हूँ। कितना स्पॉन्जी है देखिए, और इसमें जालीदार ये स्पॉन्जी RAJBHOG हमारा तैयार हुआ है। ऐसा सॉफ्ट RAJBHOG बनाने के लिए मैंने तरीका थोड़ा सा बदला है, सो ध्यान से देखें। मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर गाय का दूध लिया है, चीनी लिया है, नींबू का रस लिया है, केसर के धागे लिए हैं और इलायची। दूध को सबसे पहले उबाल लिया हमने, गैस को बंद कर दिया। अब इसमें हम डालेंगे नींबू का रस। तो ये नींबू का रस डाला और इसे चलाते हुए अच्छी तरह से दूध को फाड़ लेंगे। दूध थोड़ी ही देर में अच्छी तरह से फट गया है। अब क्या करना है हमें कि इस फटे हुए दूध को छान लेना है। तो किसी भी छन्नी से या फिर कोई सूती कपड़ा, कॉटन का कपड़ा लें, उसे पानी अलग कर लें इस तरह से छान कर। इसके बाद इस छन्नी को अब हम किसी और बर्तन के ऊपर रखेंगे, जैसे भाप इसमें और ना लगे, क्योंकि छेने का टेम्परेचर मुझे कुछ डाउन करना है। उसके बाद मैं इसे साफ़ पानी से धोऊंगी, क्योंकि अचानक से गर्म छेने में ठंडा पानी जाने के बाद छेना अचानक से ठंडा होकर टाइट हो जाता है, जिसकी वजह से आप जब स्पॉन्जी रसगुल्ला या फिर RAJBHOG बनाते हैं तो उतना सॉफ्ट नहीं बन पाता जितना सॉफ्ट आप चाहते हैं। तो इसलिए मैंने इसे पहले हल्का सा नॉर्मल किया, फिर इसे पानी से धो रही हूँ ताकि इसका जो नींबू का रस है, खट्टापन, वो अच्छी तरह से निकल जाए। तो इस तरह से हम इसे धो लेंगे और छेने से अच्छी तरह से पानी निकाल लेंगे, या फिर आप इसे सूती कपड़ा में भी बांध कर थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हैं, जिससे कि पानी अच्छी तरह से निकल जाए छेने से। और उसके बाद एक बड़ा सा कोई प्लेट लेंगे और उसमें हम छेने को सॉफ्ट बनाएंगे मसल कर। और ध्यान रखें फ्रेंड्स, सॉफ्ट रसगुल्ला या सॉफ्ट RAJBHOG बनाने के लिए गाय का दूध होना बहुत ज़रूरी है। एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि छेना बहुत अच्छी तरीके से हमारा सॉफ्ट होना चाहिए, मसला जाना चाहिए। तो मैंने इस बार RAJBHOG के लिए 20 मिनट तक छेने को अच्छी तरह से मसल कर रेडी किया है। 10 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा 2 से 3 चुटकी हल्दी डाल रही हूँ। RAJBHOG पीला होता है और मैं इसलिए इसमें हल्दी का यूज़ कर रही हूँ। फूड कलर मैं यूज़ करना पसंद नहीं करती। अगर आप चाहते हैं कि इसमें फूड कलर डालें तो आप फूड कलर इसमें यूज़ कर सकते हैं येलो कलर लाने के लिए, ये इस तरह का कलर आता है। लेकिन मैं यहाँ पर हल्दी का यूज़ कर रही हूँ। हल्दी का यूज़ इतना ज़रा सा करने के बाद इसमें टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता और नुकसानदेह भी नहीं है। तो हल्दी मेरे लिए बहुत बेस्ट है। ये दोनों ऑप्शनल है। आप चाहें तो इस तरह से RAJBHOG तैयार करें या फिर सिर्फ केसर के धागे चाशनी में डालकर भी RAJBHOG तैयार किया जा सकता है। बस उसका कलर थोड़ा सा लाइट होता है। तो मैंने इस छेने को और 10 मिनट मसल लिया है, सॉफ्ट बना लिया है। मैंने इस बार टोटल 20 मिनट छेने को मसला है, सॉफ्ट बनाया। अब इसके बराबर बराबर बॉल्स निकाल लेती हूँ और इसका चिकना बॉल रेडी करूँगी। अब इस बात का ध्यान रखें कि बॉल्स में क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अगर क्रैक्स कहीं पे छूटता है तो वही फटने के चांसेस बन जाते हैं। तो चिकना बॉल्स रेडी करें ध्यान से, इस तरह से। इसी तरीके से सभी बॉल्स को हम रेडी कर लेंगे। ये रेडी है। अब चलते हैं चाशनी की तरफ। दूध हमारा डेढ़ लीटर है तो मैं यहाँ पर 500 ग्राम चीनी ले रही हूँ और इसमें डेढ़ लीटर पानी डाल रही हूँ। चाशनी हमारी अच्छी मात्रा में होनी चाहिए ताकि बॉल्स इसमें अच्छी तरह से फूल कर उलट पलट सके। चाशनी में पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही डालें ताकि 15 मिनट उबलने के बाद भी चाशनी ना सूखे। हमारा RAJBHOG 9 बड़े साइज़ का है और ये फूल कर और बड़ा हो जाएगा, तो उसके लिए मुझे ये बर्तन थोड़ा सा छोटा लग रहा था, तो मैंने चाशनी को बड़े खुले बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब चाशनी को किसी चीज़ से ढक देंगे ताकि चाशनी में जल्दी उबाल आ जाए। तेज़ फ्लेम रखेंगे गैस का। कुछ ही देर में चाशनी में उबाल आ गया है, ये देखिए। अब सभी RAJBHOG को इसमें एक एक करके डाल लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखेंगे। इलायची को कूट कर डाल देंगे इसमें और इसे ढक देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई ही रखेंगे और 15 मिनट तक हाई फ्लेम पर इसे पकने देंगे। 15 मिनट के बाद मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये RAJBHOG हमारा अब बिल्कुल तैयार है। गैस को हम बंद कर देंगे। अब इसमें केसर के धागे डालेंगे थोड़ा सा और इसे चम्मच के सहारे थोड़ा सा इधर उधर करके इसे फिर से 10 मिनट के लिए ढक देंगे ताकि केसर अपना कलर RAJBHOG में छोड़ दे। और 10 मिनट के बाद देखिए इसका कलर और थोड़ा सा डार्क हो गया, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अब इसे हम किसी सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे और इसे सजा लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्वादिष्ट RAJBHOG हमारा बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही स्पॉन्जी है ये देखिए। ऐसा सॉफ्ट स्पॉन्जी RAJBHOG बनाने का ट्रिक याद रखें फ्रेंड्स कि एकदम गर्म छेने में अचानक से ठंडा पानी डालकर उसे ठंडा कर टाइट ना करें छेने को। और दूसरा ट्रिक कि इसे 20 मिनट तक लगातार छेने को मसलकर खूब अच्छी तरह से सॉफ्ट बनाएँ। जालीदार हमारा ये RAJBHOG बहुत ही स्वादिष्ट तैयार हुआ है, आपका भी होगा। तो अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, हमें सब्सक्राइब करें, बेल का बटन ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे द्वारा डाला हुआ हर वीडियो आप तक पहुँचे। मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Good bye.